जय हिंद फ्रेंड्स, एक बार फिर से aim with Rohit Chauhan YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस पर फ्रेंड्स आज हमने स्टैटिक्स जीके के टॉप 50 जो कि वन लाइनर हैं, यह फ्रेंड्स परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यह फ्रेंड्स जो है बार बार परीक्षा में आए हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को आपको पूरा देखना है, वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करनी है, शुरुआत से अंत तक ज़रूर देखना है। और फ्रेंड्स एक आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन ऑन रखें ताकि फ्रेंड्स आपको लेटेस्ट वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वह फ्रेंड्स आपको समय पर मिलती रहे। और हाँ, वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और अपने दोस्तों में करना है शेयर, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स सेशन करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर चित्रगुप्त स्वामी मंदिर, जिसे चित्रगुप्त द्वारा एकमात्र ऐसा मंदिर है जो कि उज्जैन में बनाया गया है। भारत में ब्रह्मा का एक ऐसा मंदिर जो कि पुष्कर में स्थित है, जो कि राजस्थान में है। जगन्नाथ किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा राज्य में स्थित है जगन्नाथ मंदिर। भारत के किस राज्य में पवित्र तीर्थ स्थल अमरनाथ व वैष्णो देवी स्थित है? तो फ्रेंड्स वह है जम्मू कश्मीर। विश्व प्रसिद्ध दांत का मंदिर, यह फ्रेंड्स कहाँ पर है? मंदिर है कैंडी। एलोरा स्थित गुफाएं और शैलकृत मंदिर किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स बौद्ध व जैन हिंदुओं से संबंधित है अजंता एलोरा की गुफाएं, ठीक है। बद्रीनाथ धाम किस देवता को समर्पित है? विष्णु देवता को समर्पित है बद्रीनाथ धाम। धार्मिक स्थल बोध गया स्थित है बिहार में। अमरनाथ गुफा स्थित है जम्मू कश्मीर में। नटराज मंदिर अवस्थित है चिदम्बरम में, नटराज मंदिर, ठीक। नेक्स्ट फ्रेंड्स है विख्यात कंदरिया महादेव मंदिर, यह फ्रेंड्स खजुराहो में स्थित है, मध्य प्रदेश में है। रथ मंदिर, रथ मंदिर मललपुरम में है, ठीक है, मामल्लपुरम में है रथ मंदिर। महाबोधि मंदिर यह फ्रेंड्स स्थित है बौद्ध गया में स्थित है, बिहार राज्य में है महाबोधि मंदिर।
रघुनाथ मंदिर, यह फ्रेंड्स जम्मू कश्मीर में है रघुनाथ मंदिर। नेक्स्ट फ्रेंड्स है चौसठ योगिनी मंदिर स्थित है खजुराहो मध्य प्रदेश में स्थित है चौसठ योगिनी मंदिर। अगला फ्रेंड्स है सास बहू मंदिर। सास बहू मंदिर यह स्थित है उदयपुर राजस्थान में स्थित है सास बहू मंदिर। महाकालेश्वर मंदिर स्थित है उज्जैन में स्थित है महाकालेश्वर मंदिर। नेक्स्ट फ्रेंड्स है हरमिंदर साहिब, यह फ्रेंड्स स्थित है पटना, पटना साहिब, ठीक है। हजरत बल दरगाह, यह फ्रेंड्स श्रीनगर में स्थित है हजरत बल दरगाह। बद्रीनाथ धाम कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है बद्रीनाथ धाम उत्तराखंड में स्थित है। श्रृंगेरी पीठ मंदिर यह मैसूर कर्नाटक में स्थित है श्रृंगेरी पीठ मंदिर। शारदा पीठ कहाँ पर है? द्वारका में स्थित है शारदा पीठ द्वारका में स्थित है। मीनाक्षी मंदिर, मीनाक्षी मंदिर फ्रेंड्स यह मदुरई में स्थित है, ठीक है। मीनाक्षी मंदिर मदुरई में स्थित है। सम्मेद शिखर किस धर्म का तीर्थ स्थल है? तो फ्रेंड्स यह जैन धर्म का सम्मेद शिखर जो कि तीर्थ स्थल है, ठीक है। सालार जंग संग्रहालय ये फ्रेंड्स हैदराबाद में स्थित है सालार जंग संग्रहालय। श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र यह फ्रेंड्स पटना जो कि बिहार में स्थित है। खुदा बख्श ओरिएंटल पब्लिक लाइब्रेरी यह फ्रेंड्स पटना में स्थित है, ठीक है, खुदा बख्श पब्लिक लाइब्रेरी। शालीमार बाग व निशांत बाग कहाँ स्थित है? श्रीनगर में स्थित है शालीमार व निशांत बाग। अगला फ्रेंड्स है विवेकानंद रॉक मेमोरियल स्थित है रामेश्वरम में स्थित है Vivekananda rock memorial. Prince of Wales museum स्थित है मुंबई में, प्रिंस ऑफ वेल्स म्यूजियम स्थित है मुंबई में स्थित है। गोलकुंडा किला यह हैदराबाद आंध्र प्रदेश में स्थित है, गोलकुंडा हैदराबाद आंध्र प्रदेश। हवा महल स्थित है जयपुर राजस्थान में, हवा महल जयपुर राजस्थान में स्थित है। वृंदावन गार्डन, वृंदावन गार्डन लोग सोचेंगे कि वृंदावन में है, मथुरा में है, नहीं फ्रेंड्स यह मैसूर में स्थित है कर्नाटक में, वृंदावन गार्डन। नेक्स्ट फ्रेंड्स है मुजम्मन बुर्ज स्थित है आगरा में, ठीक है। मुजम्मन बुर्ज कहाँ स्थित है? आगरा में स्थित है। झारखंड का शिमला किसे कहा जाता है? रांची। झारखंड का शिमला रांची को कहा जाता है। मेहरौली लौह स्तंभ यह नई दिल्ली में स्थित है, मेहरौली लौह स्तंभ। नेक्स्ट फ्रेंड्स है भीमबेटका गुफा किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है भीमबेटका गुफा। साइलेंट वैली या फ्रेंड्स केरल में स्थित है साइलेंट वैली, ठीक है। साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? केरल में स्थित है साइलेंट वैली। भारत में विश्व युद्ध शहीद सैनिकों की स्मारक जो कि फ्रेंड्स कहाँ पर है? इंडिया गेट में है। अगला फ्रेंड्स है दिल्ली का प्रसिद्ध वैधशाला, दिल्ली का प्रसिद्ध वैधशाला जंतर मंतर। बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने करवाया है? अकबर ने कराया है बुलंद दरवाजा का निर्माण अकबर। फतेहपुर सीकरी का निर्माण अकबर ने कराया है। जामा मस्जिद किसने बनवाई है? शाहजहां ने बनवाई है जामा मस्जिद, दिल्ली, दिल्ली वाली जामा मस्जिद। शांति निकेतन की स्थापना किसने की है? रविंद्रनाथ टैगोर ने की है शांति निकेतन की स्थापना। प्रख्यात सांस्कृतिक स्थल भारत भवन जो कि फ्रेंड्स कहाँ स्थित है? भोपाल में स्थित है भारत भवन। भारतीय नाट्य संस्थान कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है भारतीय नाट्य संस्थान। एशियाटिक सोसाइटी कहाँ पर स्थित है फ्रेंड्स? कोलकाता में स्थित है एशियाटिक सोसाइटी। संगीत नाटक अकादमी या फ्रेंड्स नई दिल्ली में स्थित है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय यह फ्रेंड्स कहाँ स्थित है? भोपाल में स्थित है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय भोपाल। भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देहरादून में स्थित है भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय। तो फ्रेंड्स हमारी वीडियो आपको कैसी लगी है? चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑन रखिएगा ताकि फ्रेंड्स आपको लेटेस्ट वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वह फ्रेंड्स आपको समय पर मिलती रहे। चैनल को लाइक करना है, शेयर करना है अपने दोस्तों में और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हमारी वीडियो कैसी बनी है। और चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद दोस्तों।